जोशिमठ की आपदा को पांच महिने पूरे हो रहें आपदा की दौरान दरार वाली घरों को पुर्शासन ने दिस्तेजी से खाली करवाए और उन लोगों को होटलों में जगा दी लेके नाब धीरे धीरे प्रभावित परिवार अपने दरार वाले घरों को लोटते हुए नजर आ रहें जोशी मत्वर प्रिकाश भोटियाल का परिवार तीन महीने होटेल में रहने के बाद अप्रेल में इनसे होटेल की चावी वापस ले ली गई थी प्रिकाश भोटियाल का हाथ भी पूरी तरहा से तूट चुका है और उनका इलाद चल रहा है ऐसे में वी अपने पुरानी मकान पर अपने बच्चों के साथ लोटा है उनका घर पूरी तरह से दरारों से पटा पड़ा है ऐसे में घर रहने लायक नहीं रहा उनका कहना है कि कर रात को भी उनकी घर पर दरार आई जब उनसे होटल खाली करवाय गया तो उनके द्वारा प्रशासन से कहा गया था कि उनसे होटल की चाबी मांगी जा रही है तो ऐसे में प्रशासन ने कहा कि अगर उनका घर रहने लायक है तो वहाँ पर रह सकते हैं और आज भी वह अपने घर पर रह रहे हैं लेकिन घर किस्तिती क्या है आप इन तस्वीरों में देख सकते हैं। आप चावी देदो होतल की जुगे बुकिंग हो रही है और उनके ओनलाइन बुकिंग चल रही है इसलिए आप कमरा खाली कर दो के तो इस चक्र में मैंने उन्हें चावी पकड़ा के मैं अपने कमरे पर आई है क्या आप परसासन को आपने सूचना दी आपको किराये मिल रहा किराये तो कुछ भी नहीं मिल रहे हैं इसका कुछ भी अगर नुकसान होता तो आप लोग जवाबदार रहेंगे सी क्या कहा उन्हों उन्होंने कज अगर रहने लाइक है ठीक है उस पे आपको लगता रह लो रहने के लिए तो रह लो उन्होंने यह कहा मुझी कल क्या हुआ यहां पर कल रात हम सबी अंदर बैठे हुए थे एक द्राम से आवाज हुई और मैंने सुच है हमारा मकान गिर गया है या रेलिंग तूट गई है तो भार आके देखा तो कुछ भी नहीं हुआ था लेकिन आज जब सुबह देखा मैंने तो पूरी जो हमारे से जो सीड़ी नीचे जा रही वो च्छत से कंस्कम डेड़ इंच उपर ऊठी हुए और च्छत नीचे तो बहुत डरतो कैसे नहीं लगेगा पूरा घर खंडर बन चुका है लेकिन और कहीं हम रहने के उसमें नहीं है क्योंकि हमारा ब्यापार हमारा कारोगार सब कुछ चल चले गए और कमरों में हम पीजी रहते थे हमारे वो लोग चले गए और परसासा ने पहले तो रिक्वेस्ट करके हमें होटल में सिप्ट किया उसके बाद में बोला कि अपने घर में जाओ हमारी इस घर में रहने को मजबूर हैं और किराय के लिए मैंने बोला था तो ना अभी कोई किराया है ना कुछ है और सबसे खतरनाक जौन में हमारा घर है लेकिन ना हमारा पेमिंट हुआ भी कुछ भी नहीं हुआ इतनी दरारों के बाद परसासर ने यह नहीं का कि इस मकान पर मत किसी ने कुछ नहीं बोला और 38 से 40 लाख वो पेमिंट करने के लिए बोल रहे हैं अब इतने बड़े घर का कम से 13 तो हमारे कमरे हैं 13 कमरों का 38 सर 40 लाख रुपे मिलेगा इस मेन मार्केट में तो या तो परसासन हमें ऐसी ही जगए इतना ही बड़ा हमें घर बना के दे दे ताकि हमारा अच्छे से गुजर बसर हो सके और हमारा घर का खर्च चल सके जोशी मट की उपजिलाधिकारी कुमकुम जोशी से इस मामली पर टेलीफोनिक बात की गई तो नोंने कहा कि परभावित परिवार को तदकाल किराह की विवस्ता की जा रही है और अब वो इस मकान पर नहीं रहेगा सुरक्षित स्थान पर परभावित परिवार को भेजा जाएगा जोशी मट से कमल नेंखिर पॉट